पावर हाउस में रेलवे स्टेशन के प्रवेश द्वार के समीप नेशनल हाईवे में फ्लाईओवर के नीचे डिवाइडर बना दिया गया है, जो दुर्घटनाओं को आमंत्रित कर रहा है। बावजूद इसके इसे अब तक बंद नहीं किया जा सका है।
नेशनल हाईवे में पावर हाउस के समीप बने दो डिवाइडर दुर्घटनाओं को आमंत्रित कर रहे हैं। पावर हाउस चौक के समीप बना डिवाइडर यात्रियों को सुविधा प्रदान करने के उद्देश्य से बनाया गया है। वहीं पावर हाउस रेलवे स्टेशन के प्रवेश द्वार के समीप बना डिवाइडर लगातार दुर्घटनाओं को आमंत्रित कर रहा है। इस डिवाइडर से दो पहिया चालक, ऑटो चालक और पैदल यात्री नेशनल हाईवे में एक ओर से दूसरी ओर आना जाना करते हैं। सुबह से रात तक ऐसी स्थिति बने रहती है। नेशनल हाईवे में सड़क के दोनों ओर से छोटे और बड़े सभी प्रकार के वाहनों की आवाजाही निरंतर बने रहती है। ऐसे में दो पहिया चालकों, ऑटो चालकों और पैदल यात्रियों के इनकी चपेट में आ जाने का अंदेशा बना रहता है। इस डिवाइडर में रात के समय स्थिति और भी खतरनाक हो जाती है। लाइट नहीं रहने की वजह से दुर्घटनाओं का अंदेशा और भी बढ़ जाता है। जवाहर मार्केट से पावर हाउस रेलवे स्टेशन आना जाना कर रहे यात्री इस डिवाइडर का उपयोग करते हैं। यहाँ थोड़ी सी भी लापरवाही खतरनाक साबित हो सकती है। पावर हाउस चौक के समीप डिवाइडर होने के बावजूद इस छोटे डिवाइडर का होना फ्लाईओवर निर्माण कंपनी की लापरवाही को दर्शाता है। खतरनाक हो चुके इस डिवाइडर को तत्काल बंद किए जाने की जरूरत है। ग्रैंड एशियन news के लिए संजय दुबे।